Hello friends, welcome to Quant Study. एक बार फिर आपका Quant Study में स्वागत है। जैसा कि हम अपने पिछले सेशन में प्रैक्टिस सेशन कर रहे थे और हमने नाइनटीन्थ क्वेश्चन तक अपने जो क्वेश्चन थे वो सॉल्व किए थे, उनके सॉल्यूशन देखे थे। आज हम 19 के आगे कंटिन्यू करेंगे 20 से लेके 35 तक, और आज ही हम अपना जो प्रैक्टिस सेशन है इन चार चैप्टर्स का प्रैक्टिस सेशन कंप्लीट कर देंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं, जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो, ये रहा हमारा ट्वेंटियथ क्वेश्चन। ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। मैं अगेन आपको पाँच सेकंड दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, सिंप्लीफिकेशन और अप्रॉक्सीमेशन। जब ये पॉइंट्स वगैरह आ गए यानी ये अप्रॉक्सीमेशन की बात चल रही है, तो हम इसे सॉल्व करेंगे one by one. Twenty seven point three five हो जाएगा हमारे पास, ट्वेंटी सेवन माइनस ब्रैकेट शुरू सिक्सटीन का square two hundred and fifty six minus two seventy three point one nine यानी टू सेवेंटी थ्री ही रहेगा, प्लस टू एटी वन ही रहेगा, डिवाइडेड बाय टू ही रहेगा। तो ये आ गई हमारी इक्वेशन। इसे हमें करना है सॉल्व। तो मैंने आपको बताया सबसे पहले होती है ब्रैकेट सॉल्व। ब्रैकेट हमें दिख रही है ये सबसे इनर मोस्ट ब्रैकेट, इसे हम जब सॉल्व करेंगे हमारे पास आएगा three plus one four, seven plus eight fifteen, one carry on, two two ज़ा टू प्लस टू फोर और एक carry on five, five fifty four आ गया ये। अब ये वाली ब्रैकेट सॉल्व हो गई है। अब हमारे पास क्या बचा, twenty seven minus two fifty six minus और ये divided by two is equals to ये। अब देखिए ब्रैकेट तो ये है, ब्रैकेट तो सॉल्व होगी, पर ब्रैकेट के अंदर भी बोर्ड मास लग रहा है। तो बोर्ड मास के अकॉर्डिंग हम पहले करेंगे इसे डिवाइड। 554 को आप 2 से डिवाइड करोगे तो आपका आएगा 277, ठीक है, 277 आ गया। 256 में से 277 आप माइनस करोगे तो एक टर्म आएगी जो कि होगी माइनस की, क्योंकि 256 छोटा है, 277 बड़ा है, और नियर अबाउट इनमें 20 का ही गैप दिख रहा है आपको, 20 का ही गैप दिख रहा है। 257 होता अगर इसकी जगह तो फिर तो एग्जैक्ट 20 का होता, तो 256 है तो एग्जैक्टली तो नहीं है, पर ऑलमोस्ट 20 का ही गैप दिख रहा है। 20 का गैप माइनस का, ये वाला माइनस इस माइनस को प्लस कर देगा, तो 27 में हम जब 20 के अराउंड नंबर कोई भरेंगे हमारा 48 के करीब आंसर आएगा। देखिए इस पॉइंट के बाद मैंने पूरा क्वेश्चन सॉल्व भी नहीं किया, फिर भी मेरा आंसर आ गया। तो हमारा आंसर है ऑप्शन डी 48। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगेन सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, 5 सेकंड दे रहा हूं, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। 85% ऑफ ऑफ, यहाँ पे कोई मल्टीप्लिकेशन नहीं है, कोई डिवीजन नहीं है, ऑफ ऑफ मतलब नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन होगी। तो 85% बोला है उन्होंने फोर बाय सेवन का six seven five five is equals to something one six seven eight, ठीक है। फाइव के टेबल से फाइव वन ज़ा फाइव, सेवनटीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव, ये आ गया ट्वेंटी आ गया हमारे पास, ठीक है। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, वन ज़ा फाइव और थर्टी फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। अब डेफिनेटली ये नंबर इसको, इसको काटता ही होगा, क्योंकि सेवनटीन को नहीं काट रहा तो इसको काटता ही होगा। ट्राई करते हैं, सेवन वन ज़ा सेवन, हमारे पास बचा सिक्सटी फाइव, नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री और ट्वेंटी वन बचा, ठीक है। तो ट्वेंटी वन थ्री ज़ा, तो हमारे पास one ninety three into seventeen is equals to question mark plus one six seven eight आ रहा है, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए, वन नाइन्टी थ्री को हम ट्वेंटी माइनस थ्री से कर देते हैं। One ninety three into twenty, one ninety three का डबल ही करना है, वन का इधर नाइन आ रहा है यानी कैरी मिलेगा तो थ्री बन जाएगा डबल होके, नाइन के इधर थ्री आ रहा है यानी नाइन को कैरी नहीं मिलेगा, ये एट ही रहेगा और थ्री का डबल हो जाएगा सिक्स। थ्री सिक्स एट जीरो हमारे पास इस तरफ आ रहा है। फिर वन नाइन्टी थ्री को हमें करना है थ्री से मल्टीप्लाई, टू से तो हमें पता है कि थ्री एट सिक्स आता है, थ्री से करना तो यानी वन नाइन्टी थ्री हम इसमें और ऐड कर देंगे, छः तीन नौ, आठ नौ सतारह, एक इक्यावन तीन, एक चार एक पाँच, फाइव सेवन नाइन हम माइनस कर लेंगे, ठीक है। तो थ्री एट सिक्स जीरो में से हमें फाइव सेवन नाइन माइनस करना है, इसने इसको कैरी दिया, एक आया, ये बन गया, इसने इसको कैरी दिया, ये बन गया पंद्रह, सात आठ पंद्रह, और इसने कैरी दिया था तो ये सात बन गया, सात में से पाँच काटे दो, थ्री टू एट वन आ गया हमारा इस साइड। इस साइड है हमारा वन सिक्स सेवन एट, तो आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है, तीन आ रहा है, तीन आपका किस ऑप्शन के एंड में दिख रहा है, तीन आपका सिर्फ इस ऑप्शन के एंड में दिख रहा है, तो आपका ये आ गया फाइनल आंसर, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा और जल्दी सॉल्व करना बता देता हूँ। देखिए हमारे पास 193 इंटू सेवनटीन आया था, ठीक है, is equals to question mark plus one six seven eight, ये चीज़ आई थी। मैंने आपको one nine three into seventeen पूरा एक्सपैंड मल्टीप्लाई करवाया और उसके बाद इससे माइनस करवाया। इसके बजाय हम एक और चीज़ भी कर सकते हैं कि हमें पता है सेवन इंटू थ्री यूनिट डिजिट हमने मल्टीप्लाई किए, सेवन थ्री जो होता है हमारे पास ट्वेंटी वन, यानी इस मल्टीप्लिकेशन का हमारे पास यूनिट डिजिट आया वन। अब देखिए या तो ये टर्म, ठीक है, कुछ बनेगी एक्स वाई जेड वन, ऐसी टर्म बनेगी ना, ठीक है, एक्स वाई जेड भी तीन नंबर होते जो हमने निकाले थे, जो तीन नंबर होते कुछ, is equals to question mark plus one six seven eight. अब आपने देखना है कि ये टर्म इस टर्म से बड़ी आएगी या छोटी आएगी, तो आपको क्लियरली दिख रहा है अगर हम 193 को 10 से ही मल्टीप्लाई कर दें तो वो 1930 बन जाता है, जो कि क्लियरली 1678 से बड़ा है।
तो ये टर्म होगी बड़ी, ये टर्म होगी बड़ी मतलब ये जो वन होएगा, ये वाली एक्स वाई जेड टर्म जो है ये बड़ी होगी वन सिक्स सेवन एट से, तो एक्स वाई जेड वन में से हम माइनस करेंगे वन सिक्स सेवन एट, क्योंकि ये टर्म बड़ी है, इससे one six seven eight minus होगा। अब देखिए वन में से एट तो निकल नहीं सकता, यानी जेड जो है इसको कुछ ना कुछ कैरी ऑन देगा और ये बन जाएगा इलेवन। आठ, जब इलेवन को, इलेवन में से आप आठ निकालोगे आपके पास यूनिट डिजिट आएगा तीन, और यूनिट डिजिट आपको तीन दिख रहा है इस पॉइंट पे, ये हो गया आपका फाइनल आंसर। पिछले वाले मेथड में आपको पूरी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, ये मेथड आपको थोड़ा सा आई गेस इस time समझ नहीं आया होगा क्योंकि थोड़ा ये कॉम्प्लिकेटेड मेथड है। जिनका होल्ड बन गया हुआ है वो इस मेथड के थ्रू कर सकते हैं। फिलहाल आप अगर ये मेथड समझ नहीं आया तो उसी मेथड पे आप स्टिक रहिए, आंसर आपका उससे भी आएगा ही आएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगेन पाँच सेकंड दे रहा हूँ, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। ये देखिए यहाँ पर हमें दिया हुआ है 1.96 साथ में 0.04। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर आपको याद हो जब हम स्क्वायर रूट निकालना सीख रहे थे, स्क्वायर रूट में हम लास्ट के दो नंबर छोड़ते थे ना, जब हम यूनिट डिजिट देख लेते थे लास्ट के दो नंबर हम छोड़ देते थे, फिर उसके आगे जो नंबर होता था उसको देखते थे किसका नियरेस्ट है एंड ऑल जो भी था वो पूरा प्रोसेस, ठीक है। तो यानी कि जब भी आपको स्क्वायर रूट दिया हुआ है, जैसे इधर 1.96 का दिया है, तो पॉइंट के बाद जो दो नंबर हैं जब ये स्क्वायर रूट से बाहर आएगा ये एक नंबर बन जाएगा, ठीक है। 1.96 हमें पता है 196 का स्क्वायर रूट होता है 14। मैंने आपको बताया पॉइंट के बाद दो नंबर है, तो जब स्क्वायर रूट से बाद आएगा पॉइंट के बाद एक नंबर रह जाएगा, तो हमारे पास 1.4 आ गया इसका। सिमिलरली ये है हमारे पास under root of four which is equals to two. अब देखिए पॉइंट के बाद दो नंबर हैं, तो जब रूट से बाहर आएगा पॉइंट के बाद एक नंबर आना चाहिए, तो पॉइंट के बाद एक नंबर आया यानी ये 0.2 है, तो 1.4 माइनस 0.2 हमारे पास आ गया 1.2 which is option number A. ठीक है, समझ आया? एक बार फिर से बता देता हूं मैं। देखिए पॉइंट के बाद जैसे 1.96 है, पॉइंट के बाद अगर आपको रूट में दो नंबर दिख रहे हैं तो जब ये नंबर पॉइंट से बाहर आएंगे तो एक ही बचेगा, यानी कि जैसे 196 14 का रूट होता है, जब पॉइंट के बाद दो नंबर है, जब ये रूट से बाहर आया पॉइंट के बाद एक नंबर बचा। वैसे ही 0.02 का रूट निकाल, 4 का रूट निकालना था, हमें पता है 4 का रूट होता है 2, पर पॉइंट के बाद दो नंबर है, यानी बाहर हमें पॉइंट के बाद एक नंबर चाहिए ही चाहिए, तो ये बन गया हमारे पास 1.4 माइनस 0.2। ऐसे ही एक और एग्जांपल दे देता हूँ, कोई भी जैसे ले लो under root of 0.0025। अब पॉइंट के बाद कितने नंबर हैं? पॉइंट के बाद नंबर है 4।
जब रूट हटेगा तो पॉइंट के बाद कितने नंबर बचने चाहिए? पॉइंट के बाद बचने चाहिए दो नंबर, ठीक है, क्योंकि चार है। अगर दो नंबर पॉइंट के जब रूट से बाहर आ रहे थे, पॉइंट के बाद एक बच रहा था, तो चार में जब रूट से बाहर आएंगे पॉइंट के बाद दो डिजिट बचेंगे। तो 25 किसका रूट होता है? 5 का, तो 5 सबसे एंड में भर दिया, हमें दो डिजिट बचाने थे तो 0.05 आ गया ऐसे क्वेश्चन का रूट, ठीक है। ये क्वेश्चन ऐसे करने होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अंजलि का मंथली एक्सपेंडिचर और सेविंग की रेशो दी हुई है। इनकम उन्होंने इंक्रीज है, की है 12% से, एक्सपेंडिचर इंक्रीज किया है 17% से। अब बताइए सेविंग कितनी इंक्रीज हुई है। वही चीज़ रेशो में काम करना है, दो रेशोज आपके पास हैं, उससे आपने एक्सपेंडिचर इनकम निकालनी है रेशो से ही, तो रेशो में ही आपने ये इंडिविजुअल जो है इंक्रीज़ करते जाना है परसेंटेज का, और उसके बाद एंड में आपको बताना है। तो दे रहा हूँ पाँच सेकेंड, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। अंजलि का एक्सपेंडिचर और सेविंग है हमारे पास, एक्सपेंडिचर है फाइव, सेविंग है चार। मैंने आपको बताया था जब मैं ये चैप्टर पढ़ा रहा था, मैंने आपको बताया था कि इनकम क्या होती है। इनकम वो होती है जो आप खर्च देते हो यानी एक्सपेंडिचर, और उसमें से जितना आप सेव कर लेते हो। फॉर एग्जांपल आपकी सैलरी है forty five thousand, for example आप फॉर एग्जांपल आपकी सैलरी है सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड में से आपने खर्च दिया ट्वेंटी थाउजेंड महीने का, फिर आपकी सेविंग कितनी होगी? Forty thousand. तो फोर्टी थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड को जब आप ऐड करोगे तभी तो आपको पूरी इनकम मिलेगी, इनकम जिसको हम सैलरी कहते हैं। तो वही चीज़ हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे कि हमारी एक्सपेंडिचर है फाइव यूनिट्स की, सेविंग है फोर यूनिट्स की, तो इनकम कितनी होगी? Five plus four nine units की, ठीक है। अब उन्होंने कहा है कि इनकम में बारह परसेंट का इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। इनकम में, इनकम को हम मान लेते हैं नाइन्टी, ये हो जाएंगे फिफ्टी और फोर्टी, बारह परसेंट का इंक्रीज हो रहा है। नाइन्टी का दस परसेंट होगा नौ और दो परसेंट होगा वन पॉइंट एट, तो इनकम होगी हमारी टेन पॉइंट एट। नेक्स्ट चीज़ एक्सपेंडिचर जो है सतारह परसेंट से इंक्रीज हुआ है। फिफ्टी, इसको सतारह को हम ले लेंगे ट्वेंटी माइनस थ्री, फिफ्टी का ट्वेंटी परसेंट होगा दस और तीन परसेंट होगा वन पॉइंट फाइव, इसमें माइनस करना है हमने, ठीक है। तो जब हम इसको माइनस करेंगे हमारे पास क्या आ जाएगा एट पॉइंट फाइव, तो हमारे नया एक्सपेंडिचर आ गया एट पॉइंट फाइव, हमारी नई इनकम आ गई टेन पॉइंट एट, ठीक है। अब हम इनको कर लेंगे माइनस तो हमारी सेविंग निकल जाएगी। तो टेन पॉइंट एट में से एट पॉइंट फाइव जब आप माइनस करोगे आपके पास आएगा 2.3, ठीक है। अब उन्होंने पूछा है कि how much percent saving increase हुई है। 2.3 से इंक्रीज हुई है, पिछली थी 40, 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, जब ये पॉइंट हटेगा नीचे 400 बन जाएगा, तो हमारी आ जाएगी twenty three by four. Twenty three by four यानी कि फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, हमारे पास फाइव वाला एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन डी आ गया हमारा 5.75। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पैराग्राफ है बहुत बड़ा सा, पढ़िए इसे, 5 सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए, पढ़िए, आराम से पढ़िए, एक एक लाइन को अच्छे से पढ़ना और इसे सॉल्व करना। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। Sheila spends 18% of monthly income for the children education. हम 100 मान लेते हैं, उसमें से उसने 18 खर्च दी एजुकेशन पर, ठीक है। She spend 32% of monthly income in household, 32 उसने हाउस होल्ड में खर्च दिए, 12% ट्रैवलिंग, 12% उसने ट्रैवलिंग में खर्च दिए। अब देखिए एक चीज़, यहाँ पर कहीं भी रिमेनिंग वर्ड का यूज़ नहीं हुआ है। अगर रिमेनिंग वर्ड का यूज़ नहीं हुआ ना, हम इन सबको एक ही साथ टोटल कर लेते हैं, ठीक है। अब यानी उसने अभी तक कितना खर्च दिया है, 32 प्लस 18 यानी कि 50 प्लस 12 यानी कि 62। 100 में से उसने 62 खर्च दिया है। अगर 100 में से उसने 62 खर्च दिया तो उसके पास अभी तक कितना बचा है, उसके पास अभी तक बचा है 38, ठीक है। इसका भी उसने 55% गैम्बलिंग में लगा दिया, इस वाले का रिमेनिंग लिखा हुआ है ना, 55% ऑफ रिमेनिंग, रिमेनिंग उसने लगा दिया गैम्बलिंग में, ठीक है। और उसके पास बचते हैं अब रुपीज़ 7315। अगर उसने इसका 55% गैम्बलिंग में लगा दिया, यानी उसका, उसके पास इसमें से 45% ही बचा, यानी कि 45 अपॉन 100 इंटू 38 यूनिट्स, इसकी वैल्यू दी हुई है हमारे पास 7315। इसको हम सॉल्व कर लेंगे। फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव ट्वेंटी ज़ा टेन, वन नाइनटीन, ठीक है।
सो, अभी तक हमारी ये क्वेश्चन बनी थी। अब 19 से इसको काटेंगे तो 385 से ये चला जाएगा, ठीक है। तो हमारे 1 यूनिट की वैल्यू आ जाएगी 3850 डिवाइडेड बाय 9। हमें क्या देखना है, शीला की मंथली इनकम। शीला की मंथली इनकम क्या थी, 100, तो 3850 इंटू 100 डिवाइडेड बाय 9, ठीक है।
देखिए 3850 को जब आप मल्टीप्लाई करोगे 100 से, ये बन जाएगा 38500 डिवाइडेड बाय हमारे पास 9 है। अगर हम 9 के बजाय डिनोमिनेटर 10 ले लें, ठीक है, यानी कि हमने डिनोमिनेटर बड़ा ले लिया है, डिनोमिनेटर बड़ा ले लिया तो हमारा जो आंसर आएगा वो हमारा फॉर एग्जांपल 10 लेने पर आंसर आया 38500। तो ये जो आंसर है ये हमारा एक्चुअल आंसर से छोटा होगा।
क्यों? क्योंकि हमने डिनोमिनेटर इंक्रीज किया है। डिनोमिनेटर जब भी आप इंक्रीज करोगे आपका एक्चुअल आंसर से आंसर जो होगा वो छोटा आएगा, एक्चुअल आंसर इससे थोड़ा सा बड़ा होगा, यानी कि नियर अबाउट 41,000 के करीब आपका जो होगा वो आंसर आएगा। 41,000 एग्जैक्ट नहीं मैं कह रहा हूँ, जस्ट करीब कह रहा हूँ। अगर डिनोमिनेटर हमने कम किया होता तो हमारा आंसर फॉर एग्जांपल जैसे 3800 आया, अगर हमने डिनोमिनेटर 9 के बजाय 8 किया होता तो ये एक्चुअल से बड़ा होता। हमने डिनोमिनेटर इंक्रीज किया है यानी कि 9 से 10 किया हुआ है, तो हमारा जो आंसर आया है ये छोटा आया है एक्चुअल आंसर से। तो एक्चुअल आंसर जो होगा वो 38,500 से बड़ा ही होगा। अब देखते हैं हमारा ऑप्शन। हमारे ऑप्शन में 38,500 से बड़ा एक ऑप्शन बी आ रहा है, एक ऑप्शन सी आ रहा है, पर मैंने आपको बताया कि सिर्फ थोड़ा सा ही बड़ा होगा, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होगा। 38,500 और 50,000 में तो अप्रॉक्सीमेटली 12,000 का डिफरेंस आ रहा है, इतना बड़ा गैप नहीं हो सकता। तो हमारा फाइनल आंसर होगा ऑप्शन सी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। अगेन मैं आपको दे रहा हूँ 5 सेकंड का समय, वीडियो को पॉज कीजिए और इसे जल्दी से ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन क्या होना चाहिए। आपको पता है माइनस माइनस के रूट्स होते हैं प्लस माइनस, और माइनस प्लस के रूट होते हैं प्लस प्लस, ठीक है। अब इनकी रूट्स निकालते हैं। 15 टू ज़ा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन टू ज़ा, हमें बनाना है 13 और प्लस माइनस यानी सब्ट्रैक्शन से, सब्ट्रैक्शन से 15 बनना हमारा, सॉरी 13 बनना चाहिए। तो 5, अब इसको 13 बनाने के कौन कौन से तरीके हैं, फाइव टू ज़ा टेन प्लस थ्री थर्टीन, या फिर फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन माइनस टू। मैंने आपको बताया कि दोनों केसेस में हमें फाइव इंटू थ्री इंटू टू से ही बनाना है, एक में हमें सब्ट्रैक्शन से बनाना है, एक में हमें एडिशन से बनाना है, क्योंकि सेम सिंबल है। तो ये वाला लगेगा पार्ट टू के लिए यानी y के लिए, ये वाला लगेगा x के लिए। X में अभी हमने एक और चीज़ भी देखनी है कि माइनस थर्टीन बनाना है। माइनस थर्टीन कब बनता है? जब माइनस फिफ्टीन प्लस टू होगा, इससे बनेगा हमारा माइनस थर्टीन। और जब हम रूट्स में आएंगे तो ये सिंबल ऑपोजिट हो जाएंगे, यानी कि प्लस फिफ्टीन माइनस टू आ गए एक्स के रूट्स, ठीक है। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, ठीक है। अभी हम करेंगे इसको 15 से डिवाइड, क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है 15। तो एक्स के रूट्स आ गए हमारे पास प्लस का 1 और माइनस का टू बाई फिफ्टीन। अब बात करते हैं y की। हमें y में 10 और 3 से 13 बनता दिख रहा था और इसके रूट्स भी प्लस प्लस ही होने थे, तो y के रूट्स आ जाएंगे टेन बाई फिफ्टीन और थ्री बाई फिफ्टीन, यानी कि फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा, यानी y की रूट्स आ गई टू बाई थ्री और वन बाई फाइव। अब करते हैं इनको वन बाई वन कंपेयर, ठीक है। ये वन जो है
इनसे बड़ा ही होगा, क्योंकि जब y को हम सॉल्व करेंगे तो one by five zero point two बनेगा, ठीक है, इनसे बड़ा ही होगा, ये दोनों से बड़ा होगा, और ये पॉजिटिव टर्म्स इनसे बड़ी होंगी, ठीक है, नेगेटिव से तो पॉजिटिव टर्म बड़ी होगी चाहे जितनी मर्जी हो। तो एक हमारा x का बड़ा आ गया, एक हमारा y का बड़ा आ गया, हमारा फाइनल आंसर आ गया ऑप्शन ई। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगेन क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है, पाँच सेकंड दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए और जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन सॉल्व कैसे होगा। सबसे पहले हमारे पास इक्वेशन जो है उसमें प्लस प्लस दिया हुआ है, तो प्लस प्लस की रूट्स क्या होती हैं, माइनस माइनस, एक्स और वाई दोनों के लिए माइनस माइनस रूट्स होंगी, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ हमें बनाना है थर्टी इंटू वन। थर्टी कैसे बनता है, थ्री टेन ज़ा थर्टी, टेन को हम और एक्सपेंड करेंगे, three into five into two से बनेगा हमारा थर्टी एक्स के लिए, ठीक है। अब हमें बनाना है इलेवन, माइनस माइनस यानी सेम सिंबल है, यानी एडिशन ही होगी, दोनों केसेस में एडिशन ही होगी। एडिशन करके हमें इलेवन बनाना है, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस फाइव आ गया हमारे पास इलेवन, तो एक्स की रूट्स आ गई माइनस सिक्स माइनस फाइव। अब काम करते हैं वाई पे, तो वाई में हमें दिख रहा है थर्टी सिक्स इंटू वन। अब थर्टी सिक्स कैसे बनता है, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स होता है, और ट्वेल्व को हम और एक्सपेंड कर सकते हैं फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अभी फोर को भी और एक्सपेंड कर सकते हैं two into two into three, और ये वाला थ्री भी मल्टीप्लाई होगा, तो ये आएंगी हमारा टोटल जिसमें से हमें ट्वेल्व बनाना है। ट्वेल्व भी एडिशन से ही बनना चाहिए, तो कैसे बनेगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, हमारे पास बन गया ट्वेल्व। तो यानी कि y की रूट्स आ गई हमारे पास माइनस सिक्स माइनस सिक्स। अब करते हैं कंपेयर, ये माइनस सिक्स इन दोनों के बराबर है, तो x इक्वल्स टू वाई तो आ गया हमारे पास, माइनस फाइव इन दोनों से बड़ा है, तो x is greater than y आ गया हमारे पास, यानी कि x is greater than equals to y आ गया हमारा फाइनल आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन आ गया हमारा रेशियो प्रोपोर्शन का, ठीक है। तो दे रहा हूं मैं आपको पाँच सेकंड का time, वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। फोर सिक्स फाइव जीरो रुपीज़ बढ़ रहे हैं ए, बी और सी में, और ये उनके शेयर्स की वैल्यू दी हुई है। फिर उन्होंने एंड में कहा है सी का शेयर कितना होगा, ठीक है। अब क्या है कि four time A is equals to six time B is equals to ten time C. मैंने आपको बताया ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लगाते हैं हाइड मेथड। हाइड मेथड में क्या होगा, A is to B is to C लिख लेंगे हम। अभी हमें ए को निकालना है, तो हम ए को जो ए के साथ जो कोफिशिएंट है उसको हम हाइड कर देंगे, सिक्स इंटू टेन लिख देंगे, ठीक है। नेक्स्ट बी का निकालना है, तो बी का कोफिशिएंट हम हाइड कर देंगे और ए और सी वाले को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आ गया हमारे पास फोर इंटू टेन। वैसे ही सी के लिए आ गया फोर इंटू सिक्स। फोर काटा फोर काटा, अब टू टू हम दोनों से निकाल देंगे तो टू इंटू टू हमारा फोर बन जाएगा। टू इससे निकाला बना थ्री, टू इससे निकाला बना फाइव। तो A is to B is to C आ गया हमारे पास fifteen is to ten is to six, क्योंकि ये फर्दर और नहीं कट सकता। अब
तो टोटल शेयर है four six five zero rupees, यानी कि इनका सम यानी कि टेन फिफ्टीन हो गए twenty five plus six, thirty one की वैल्यू है फोर सिक्स फाइव जीरो। उन्होंने पूछा है सी का शेयर, यानी हमें सिक्स की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। थर्टी वन की वैल्यू है फोर सिक्स फाइव जीरो, वन की वैल्यू होगी four six five zero divided by thirty one. और मुझे लगता है कि ये काटेगा ही काटेगा इसको, क्योंकि हमारा कोई भी आंसर जो है वो पॉइंट्स में नहीं है। तो हम इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। फोर सिक्स फाइव जीरो को थर्टी वन से करना है, वन ज़ा थर्टी वन, यहाँ पर आ गया फाइव, ये वाला फाइव भी नीचे आ गया वन फिफ्टी फाइव, और ये आएगा फाइव ज़ा वन फाइव फाइव जीरो जीरो। तो thirty one into one five zero is equals to four six five zero. One की वैल्यू आ गई हमारे पास वन फिफ्टी, हमें वैल्यू निकालनी थी सी की विच इज़ सिक्स, तो सिक्स की वैल्यू आएगी वन फिफ्टी इंटू सिक्स। अब देखिए इस वाले पार्ट को कैसे करना है सॉल्व। वन फिफ्टी का डबल क्या होता है तीन सौ, चार टाइम्स करेंगे तो क्या हो जाएगा छः सौ। अभी ये चीज़ आई है वन फिफ्टी इंटू फोर, यानी कि हमारा वन फिफ्टी इंटू टू अभी भी बचा हुआ है, तो तीन सौ और ऐड करेंगे, हमारा फाइनल वैल्यू आ जाएगी नौ सौ, विच इज़ ऑप्शन बी। अब ये रहा ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, ये है हमारा रेशियो प्रोपोर्शन का क्वेश्चन, ठीक है। इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए, इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। ट्रेन, बस, कार, यहाँ पर आ गया ये। अच्छा, इसमें अब पैसेंजर जो पर्सन ट्रैवल कर रहे हैं उनकी रेशियो है फोर थ्री टू, और जो फेयर दे रहे हैं वन टू फोर, ठीक है। अब एक चीज़ मैं अगर कहूँ, आप मान लो कि ट्रेन में जो लोग हैं वो चार ही हैं, बस में जो लोग ट्रैवल कर रहे हैं वो तीन ही हैं, और जो कार में ट्रैवल कर रहे हैं वो दो ही हैं। साथ ही ट्रेन में ट्रैवल करने का फेयर एक रुपया है, बस में ट्रैवल करने का फेयर दो रुपये हैं, कार में ट्रैवल करने के फेयर चार रुपये हैं। तो इनके अगर हम टोटल फेयर निकालेंगे, ट्रेन में ट्रैवल करने का टोटल फेयर कितना होगा, चार बंदे ट्रैवल कर रहे हैं, हर एक बंदे से अगर हम एक एक रुपये का किराया लेंगे टोटल आ जाएगा चार रुपये, वैसे ही बस का आ जाएगा छः रुपये, कार का आ जाएगा आठ रुपये। जब हम इसको शॉर्ट कर देंगे two is to three is to four आ जाएगा हमारा टोटल फेयर, जबकि हमारे टोटल एक्सपेंडिचर कहा हुआ है एज ए फेयर सेवन ट्वेंटी, यानी इनका sum four five six seven eight nine, nine की वैल्यू आ गई सेवन ट्वेंटी, वन की वैल्यू आ जाएगी एटी। अब देखिए अगर वन की वैल्यू एटी है, हमें टोटल फेयर निकालना है ट्रेन का, तो टोटल फेयर आपको यहाँ पे चार दिख रहा था, जब हमने उसको रिड्यूस कर दिया वो बन गया टू, तो एटी का डबल क्या होगा, एटी का डबल होगा one hundred and sixty, which is option A. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। परसेंटेज का क्वेश्चन है, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करना है। A number is increased by forty percent then again by forty percent, ठीक है, यानी एक नंबर है उसको इंक्रीज कर रहे हैं 40% से, फिर फिर से कर रहे हैं 40% से, then it is decreased by 40%, ठीक है, अब इसको डिक्रीज कर रहे हैं 40% से, by what percent original number has changed, ठीक है, ओरिजिनल नंबर बताना है कितने परसेंट से चेंज हुआ है। हमारे पास आ गया x इंटू फोर्टीन फोर्टीन होता है वन नाइन्टी सिक्स और नीचे आ गया वन नाइन्टी सिक्स इंटू सिक्स भी है हमारे पास, यहाँ पे सिक्स भी है, नीचे आ गया वन थाउजेंड। इसको हम बचा के रखते हैं क्योंकि पॉइंट लगा लेंगे, सीधा पॉइंट लगा लेंगे, ठीक है। अब हमारा नया नंबर क्या आएगा, एक्स न्यू की वैल्यू चल रही है, ये नया नंबर आएगा six six thirty six, three carry on, nine six fifty four, five carry on, six one six, one one seven six x upon one thousand. तो पॉइंट आ गया यहाँ पर। ओरिजिनल नंबर था हमारे पास एक्स, न्यू नंबर आ गया हमारे पास one point one seven six x. इन्होंने बोला है कि परसेंटेज चेंज कितनी हुई है, ठीक है, तो चेंज कितनी हुई है इस पे, चेंज हुई है इन पे zero point one seven six x की। ओरिजिनल एक्स था, new one point one seven six x था, हमने माइनस किया सिंपल, ये आ गई हमारे पास चेंज। अब इन्होंने परसेंटेज पूछी हुई है, तो यानी कि zero point one seven six x divided by original number into hundred, x से एक्स गया तो आपको यहीं से दिख रहा है, सिर्फ इसी इक्वेशन से दिख रहा है, सेवनटीन पॉइंट सिक्स सिक्स आपका फाइनल आंसर होगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, नियर टू हंड्रेड लगेगा इस पे, नियर टू फिफ्टी लगेगा इस पे, और क्वेश्चन सॉल्व करना है आपने, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, जल्दी से इसे सॉल्व कीजिए। चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा। 83 जो है 100 से 17 कम है, तो 17 का स्क्वायर क्या होगा, 17 का स्क्वायर होता है 289, ठीक है, 2 आ गया कैरी ऑन। अब 83 से 17 और कम करने हैं, तो सात छः तेरह, इसने इसको कैरी दिया था, सात में से 66 आ गया यहाँ पे, और दो कैरी ऑन 68, तो 83 का स्क्वायर आ गया हमारे पास 6889, ठीक है। अब 37 का स्क्वायर करते हैं, 37 के स्क्वायर में क्या होगा कि सबसे पहले हम देखेंगे कितना कम है, 13 कम है तो 169 होता है 13 का स्क्वायर। अब 25 में 13 और कम करने हैं, 12 आएंगे, 12 में एक कैरी ऑन आएगा, 1369 आ गया हमारे पास थर्टी सेवन का स्क्वायर। ये दोनों ऐड हो रहे हैं, यानी कि six eight eight nine one three six nine हो रहे हैं ऐड, ठीक है। तो नौ नौ अठारह, एक कैरी ऑन, आठ से चौदह पंद्रह, एक कैरी ऑन, आठ नौ दस ग्यारह बारह, एक कैरी ऑन, छः एक सात एक आठ, एट टू एट फाइव आप, आपके पास इस तरफ आ गया। दूसरी तरफ आपके पास है eight one six zero, eight two five eight में से एट वन सिक्स जीरो निकाल दो तो आपके पास आएगा 98, सिर्फ 98। 98 क्या होगा, अंडर रूट ऑफ ये, जब ये इस तरफ जाएगा 98 का स्क्वायर हो जाएगा, तो 98 का स्क्वायर कैसे निकलेगा, वही नियर टू 100 वाली ट्रिक लगाएंगे हम। 1 2 3 4, दो कम है 100 से तो जीरो फोर आएगा यहाँ पर, जीरो फोर आपके पास इधर और इधर दिख रहा है। अब 98 में दो और कम होंगे क्योंकि नंबर इटसेल्फ होता है, तो यानी 9604, तो आपके पास आ जाएगा फाइनल आंसर आपका ऑप्शन डी। ये रहा thirty first question, again simplification, basically approximation का क्वेश्चन है, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए, 5 सेकंड का time दे रहा हूँ, इसे सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। ये चीज़ हमारी बन जाएगी 22, ये चीज़ हमारी बन जाएगी 9, ये चीज़ बन जाएगी हमारी 5, ठीक है। पहले ब्रैकेट सॉल्व होगी, 22 into four is eighty eight. Next question, ये रहा रेशियो प्रोपोर्शन का एक और क्वेश्चन, ठीक है। चलो हिंट दे देता हूँ, A divided by B is equals to three by four, B is to C B three by four है, C is to D B three by four है। इन्होंने कहा what is A's share, जब हमारे पास टोटल मनी ये है, आपको A is to B is to C निकालना है और उसको इक्वेट करना है 4200 में से, उसमें से ए की वैल्यू निकाल देनी है। 5 सेकंड दे रहा हूँ, जल्दी से इसको सॉल्व करो। तो मैंने आपको बताया था ए के लिए ये तीनों टर्म मल्टीप्लाई होंगी, तो three into three into three आ गया हमारे पास 27। बी ऐसी फॉर्म में होगा तो इधर भी ऐसी फॉर्म में मल्टीप्लाई करेंगे, यानी four into three into three, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स आ गया। नेक्स्ट चीज़ आ गई हमारी सी के लिए ऐसे ऐसे फॉर्म लगेगी, यानी इधर से ऐसे फॉर्म लगेगी, तो फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू थ्री फोर्टी एट आ गया यहाँ पर। लास्ट डी के लिए लास्ट के तीनों नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, तो फोर इंटू फोर होता है सिक्सटीन और सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर आ गया। तो ये आपस में नहीं कटते हैं। अब इनका हम कर देंगे एडिशन, क्योंकि 4200 डिवाइड होना है इन चारों में, एडिशन करते हैं। 64 और 36 आ गया हमारा 100, 48 आ गया तो हमारा बन गया 148, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ आ गई, इसमें 27 ऐड करने हैं, आठ सात पंद्रह एक कैरी ऑन चार दो छः एक सात, वन सेवेंटी फाइव की वैल्यू होगी 4200। हमें निकालनी है किसकी, हमें निकालनी है ए की, तो ए का शेयर होगा 27। अगर 175 की 4200 है तो 1 की क्या होगी, 4200 डिवाइडेड बाय 175। इसमें हमें ए का शेयर निकालना है तो ए की वैल्यू हम डाल देंगे 27। अब इसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले मैंने अप्लाई किया 25 का टेबल, 25 फोर ज़ा होता है 100, तो एट ज़ा होगा 200। 200 से एक स्टेप हमें पीछे जाना है यानी 7 से, सेवन आ गया यहाँ पर, और ट्वेंटी फाइव एट ज़ा अगर टू हंड्रेड है तो सिक्सटीन ज़ा होगा फोर हंड्रेड, तो सिक्सटीन डाला हमने फोर हंड्रेड आ गया। अभी हमारे पास बचा बीस, बीस के आगे एक ज़ीरो और है, वो आता है एट की मल्टीप्लिकेशन पे। तो फिलहाल के लिए हमारे पास जो इक्वेशन बनी वो बनी।
One sixty eight divided by seven into twenty seven. अब इसको फर्दर और डिवाइड करेंगे, सेवन टू ज़र फोर्टीन और हमारे पास आ गया ट्वेंटी एट, तो सेवन थ्री ज़ा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ठीक है, इतना आ गया हमारे पास। अब हमें ट्वेंटी फोर को ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करना है, तो बहुत ईजी है, हम ट्वेंटी फोर का स्क्वायर जानते हैं तो उसको ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है हमारा फाइव सेवेंटी सिक्स, ट्वेंटी फोर का डबल होगा फोर्टी एट, फोर्टी एट में ट्वेंटी फोर दोबारा ऐड करोगे तो आपके पास आ जाएगा सेवेंटी टू, तो छः दो आठ सात सात चौदह, फोर्टी एट किधर है, फोर्टी एट हमारा सिर्फ बी ऑप्शन में है, हमारा ऑप्शन बी आ गया फाइनल आंसर। ये आगे हमारा रेशियो प्रोपोर्शन और परसेंटेज को मिक्स किया हुआ है, इसे भी जल्दी से सॉल्व कीजिए, बहुत छोटा क्वेश्चन है और मुझे बताइए इसका फाइनल आंसर, ठीक है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। एक्स वाई जेड की सैलरी है थ्री फोर फाइव की रेशो में, हमें न्यू रेशो बतानी है। जब भी न्यू रेशो बतानी होती है हम कुछ भी एज्यूम कर लेते हैं। हमने इसको three hundred, four hundred, five hundred मान लिया। एक्स में इंक्रीमेंट हो रहा है पाँच परसेंट का। देखिए थ्री हंड्रेड में अगर दस परसेंट का इंक्रीमेंट होता तो यानी तीस का होता, पाँच परसेंट का हो रहा है यानी कि पंद्रह का हो रहा है। तो थ्री हंड्रेड में हम पंद्रह का इंक्रीमेंट करेंगे, बन जाएगा थ्री हंड्रेड फिफ्टीन। नेक्स्ट फोर हंड्रेड में टेन परसेंट का हो रहा है यानी चालीस का हो रहा है, ये बन गया फोर हंड्रेड फोर्टी। नेक्स्ट फाइव हंड्रेड में ट्वेंटी परसेंट का हो रहा है यानी कि फिफ्टी को डबल करना है तो सौ, ये बन गया सिक्स हंड्रेड। अब बस हमें इनकी रेशो बनानी है और फाइनल आंसर बताना है। तो रेशो बनाना शुरू करते हैं फाइव से, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और हमारे पास बचा पंद्रह, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री आ रहा है हमारे सिर्फ ऑप्शन ई में, फाइनल आंसर आ गया हमारा ऑप्शन ई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। थर्टी फोर्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए, इसको सॉल्व कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। बॉयज़ और गर्ल्स की एक क्लास में थ्री इज टू फोर की रेशियो है। न्यू सेशन शुरू हुआ, बॉयज़ इंक्रीज हो गए टेन से, गर्ल्स इंक्रीज हो गई एन से, ठीक है। अभी हमें ये पता नहीं है कि पहले बॉयज़ कितने थे, थ्री एक्स फोर एक्स हमने माने, अब उनकी रेशियो बन गई फाइव एक्स सिक्स एक्स, ठीक है। Find the value of N. तो अब देखिए थ्री एक्स में दस लड़के ऐड हुए, फोर एक्स में एन लड़कियाँ ऐड हुई तो हमारे पास न्यू रेशियो आ गई फाइव एक्स सिक्स एक्स, ठीक है, एक्स से एक्स गया, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन एक्स आ गया, six ten ज़ार sixty which is equals to twenty x plus five n, ठीक है। अब देखिए आपके पास एक वेरिएबल ये बचा पड़ा है, एक वेरिएबल, ठीक है, एक्स बचा पड़ा है एक वेरिएबल, दूसरा वेरिएबल आपके पास एन बचा पड़ा हुआ है, पर इक्वेशन हमारे पास एक ही है। जब भी हमारे पास दो वेरिएबल्स हों तो उनकी वैल्यू निकालने के लिए हमें दो इक्वेशंस चाहिए चाहिए होती हैं। अगर हमारे पास तीन वेरिएबल होंगे तो तीन इक्वेशन चाहिए होंगी। यहाँ पर हमारे पास दो वेरिएबल्स हैं पर इक्वेशन एक ही है, यानी इसका आंसर होगा कैन नॉट बी डिटरमिन्ड। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इसे जल्दी से सॉल्व कीजिए बिना time वेस्ट किए। पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ, वीडियो को पॉज कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। सबसे पहली चीज़, ये क्वेश्चन है एजिस का। तो ए और बी की एज की रेशियो है टू इज टू वन, क्योंकि ए जो है ट्वाइस है। रेशियो बिटवीन बी और सी है seven is to five. Seven years from now ratio of ages of A and C will be seven is to four. आज से सात साल बाद की बात चल रही है, ठीक है। फिलहाल हम ए बी सी की एक कॉमन रेशियो निकालते हैं। तो ए बी सी की एक कॉमन रेशियो कैसे निकलेगी, जब हम यहाँ पर सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि बी को कॉमन बनाएंगे, तो हमारे पास ए आ गया फोर्टीन, बी आ गया सेवन, सी आ गया फाइव। सात साल बाद, आज से सात साल बाद ए इज टू सी होगा सेवन इज टू फोर, ठीक है। तो हम अब सिर्फ ए और सी पे ही काम करेंगे, बी को हम निग्लेक्ट, निग्लेक्ट कर देंगे।
ए इज टू सी की पुरानी रेशियो आ गई फोर्टीन इज टू फाइव की, और नई रेशियो सात साल बाद आ गई सेवन इज टू फोर की। इनका गैप है, अ, नौ का, इनका गैप है तीन का। तो मैंने आपको बताया था हम इनको कट आउट कर सकते हैं। तो ये तीन मल्टीप्लाई होगा इनसे, फोर्टीन इज टू फाइव थी पुरानी, सेवनटीन इज टू ट्वेल्व आ गई नई। अब गैप देखते हैं, सात का है और ईयर भी सात ही है, यानी वन की वैल्यू आ गई वन। इन्होंने पूछा है what is the present age of C, ये है प्रेजेंट एज ऑफ सी, ये है सात साल बाद, तो प्रेजेंट एज ऑफ सी है हमारे पास पाँच, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन में हमें बारह भी दिया हुआ है, ये बहुत ट्रिक डालने के लिए, अगर आप क्वेश्चन कर रहे हो आपको अपना दिमाग एक्टिव रखना है। ऑप्शन में उन्होंने बारह भी दिया हुआ है जो कि यहाँ पर दिख रहा है, पर हमारा प्रेजेंट एज पूछा है तो वो होगी पाँच, तो ऑप्शन ए आ गया हमारा फाइनल आंसर। तो ये रही हमारी आंसर की। एक बार इसे खुद से ट्राई करना सारे क्वेश्चंस को और आंसर की मैच करना, ठीक है।
सो, हमारे आज के सेशन के बाद 35 के 35 क्वेश्चन हो चुके हैं सॉल्व। पार्ट वन में हमने किए थे 19 और बाकी 35 तक आज हमने कंप्लीट कर लिए हैं। 35 में से जितने भी आपके ठीक हैं, पार्ट वन के भी इंक्लूड कर लेना, जितने भी आपके ठीक होंगे वो आज अपने कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक रहे, ठीक है। इसी के साथ हमारा आज का जो प्रैक्टिस सेशन पार्ट टू है ये भी ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद है इसे लाइक कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.